आज बहुत लंबे अंतराल के पश्चात ब्धान सभाद एक्ष मोदे हिमाचल परदेश में जो निर्दलिय विधायकों ने जो त्यागपत्र दिया था उसके संदर्ड में ठैसर है है। तीनों सजास्यों ने जो त्याक पत्त दिया था उसको सविकार किया गया है। और मैं इस बात को लेकर कहरान हूँ कि विधान सभा अध्यक्ष मोदे जी ने जिस परकार से राजनेतिक देश्टी से कॉंग्रेस की सरकार को बचाने के लिए काम किया। और जिस से जाहिर होता है कि कॉंग्रेस पार्टी का कॉंग्रेस की सरकार का उनके ओपर या तो दवाब था या कोई बहुत बड़ी इस तरह की बात अंदर की जिसके मात्यों से वो मदद करके कुछ अपना लाब लेने की कोशिश कर रहे हैं। मैं इस बात को लेकर के भी हराम मैं ही ने पुरा परदेश और पुरा देश यहां तक के जहां उन्हें ऐसे शब्दू का इस्तेमाल किया है जिसकी वीडियो क्लिपिंग्स हमारे पास है कि छे के सर कलम कर दिये और तीन आरे के नीचे हैं। और बहुता नंत के साथ बोल रहे हैं। ये शब्द भी विधान सबा के अध्यक्ष की गरिमा के हिसाब से मैं संतों की उजित नहीं है। बहुत दुर्भागय पून है जिस परकार से हिमाचल परदेश में विधान सबा के अध्यक्ष ने पूरे इस घटना करम में राजनेतिक लाव कॉंग्रेस पार्टी को देने की कोशिश की, कॉंग्रेस के सरकार को बिचाने की कोशिश की ये दुर्भागय पून है। लंबे समय तक इतिहास का इस्सा रहेगा जब विरहन सबाध्यक्ष ने तटस्त हो करके नहीं फैसला लिया और उल्टा कॉंग्रेस पार्टी के प्रभाव में दवाव में रहे करके फैसला लिया